हेलो बच्चों, TECHYSIRJI यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दसवीं क्लास का बम्पर रिजल्ट आया है और बच्चों का रिजल्ट इतना ऊपर गया है कि वो सोच भी नहीं सकते। लेकिन अब उनके सामने ये समस्या आ गई है कि वो दसवीं के बाद में ग्यारहवीं क्लास में कौन से सब्जेक्ट लें। तो मैं आपसे अपनी पर्सनल राय दूंगा कि जिस फील्ड में आपकी इच्छा है, आपका एप्टीट्यूड है, आपका इंटरेस्ट है, उसी फील्ड को लें। लेकिन यहाँ पर डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के अंदर आपको स्ट्रीम लेने के लिए कुछ मिनिमम क्राइटेरिया फॉलो करना ही पड़ेगा। अतः इस वीडियो में पूरा का पूरा फॉलोअप दिया जाएगा, आपको पूरा क्राइटेरिया बताया जाएगा कि किस जो मार्क्स की कैटेगरी में आपका कौन सा जो स्ट्रीम है वो आ सकता है। देखिए यहाँ पे आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस की तीन कैटेगरी हमारी बन जाएंगी। आर्ट्स स्ट्रीम में जो हमारे बेसिक जो सब्जेक्ट्स हैं, जैसे हमारा हो गया इकोनॉमिक्स है, हमारा पॉलिटिकल साइंस है, सोशलॉजी है, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, ये सब्जेक्ट कराए जाएंगे हिंदी इंग्लिश के साथ, या संस्कृत भी ले सकते हैं। जबकि कॉमर्स में आपका इकोनॉमिक्स, बिजनेस स्टडी, अकाउंटिंग, ये मेन सब्जेक्ट इसके रहेंगे। यहाँ पर आप मैथ ले सकते हैं या फिर आप इंग्लिश ले सकते हैं या हिंदी भी ले सकते हैं। इंग्लिश यहाँ पे कंपलसरी रहेगी आपके लिए। अब हम बात करें साइंस की, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो आप ले सकते हैं, मैथ ले सकते हैं। यहाँ पे मैथ और बायो में ऑप्शन होता है, मेडिकल या नॉन मेडिकल आप लेना चाहें तो वो भी आप ले सकते हैं इसी क्राइटेरिया के तहत। तो ये बेसिक नॉलेज मैं आपको दे रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़े, आप अपना माइंड प्रिपेयर कर सकें कि किस तरह से और किस सब्जेक्ट को लेकर के आप अपने सब्जेक्ट चुन सकते हैं। अब बात रही कि डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में 11th class के जो भी एडमिशन होंगे वो किस तरह से लिए जाएंगे, चाहे वो प्लान के हों या नॉन प्लान के, स्ट्रीम वाइज उनको कुछ बेसिक मार्क्स यहाँ पर लेने पड़ेंगे। अब आप बात करें तो साइंस विद मैथ, यानी कि जो बच्चे इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं वो इसको चूज करेंगे। यहाँ पर उनको पच्चीस परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट उनके एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए, जबकि यहाँ इंग्लिश में फिफ्टी परसेंट होने चाहिए, स्टैंडर्ड मैथ्स या बेसिक मैथ्स में फिफ्टी परसेंट और साइंस में फिफ्टी परसेंट उनके होने चाहिए। तो यहाँ पर ये आप ध्यान रखें कि जो बच्चे इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं वो साइंस विद मैथ को चुनें, क्योंकि मैथ्स उनके लिए यहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल अदा करेगा। अब रही बात, अगर आप साइंस विदाउट मैथ लेना चाहते हैं, यानी कि बायो यहाँ पर लेना चाहते हैं, बायोलॉजी यानी कि आप डॉक्टरी लाइन में आप जाना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप ले सकते हैं। यहाँ पर भी एग्रीगेट पचपन परसेंट होने चाहिए, इंग्लिश में पचास और स्टैंडर्ड मैथ या आपके बेसिक मैथ में फोर्टी परसेंट और साइंस में फिफ्टी परसेंट। यहाँ पर मैथ्स में छूट दी है, फोर्टी परसेंट को ले लिया गया है।
अब रही बात कॉमर्स की, यहाँ कॉमर्स में भी आपके पास दो ऑप्शन है, विद मैथ या विदाउट मैथ। तो एग्रीगेट कॉमर्स के जो सब्जेक्ट थे मैंने आपको बताया था, अकाउंटिंग है, बिजनेस स्टडीज़ है, इकोनॉमिक्स है, ये तीन बेसिक इसके सब्जेक्ट्स होते हैं। मैथ या हिंदी में आपका ऑप्शन है या दूसरे भी ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आपके हो सकते हैं जो आपके स्कूल में अवेलेबल हैं। तो 50% जो है यहाँ पर एग्रीगेट होना चाहिए, इंग्लिश में 45% और maths, standard maths, basic maths में 50% और सोशल साइंस में यहाँ पर 45% आपके मिनिमम होने चाहिए। क्या इसमें छूट मिलेगी ये भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आप कॉमर्स लेना चाहते हैं विदाउट मैथ तो भी आप ले सकते हैं। 50% आपका एग्रीगेट, आपका इंग्लिश या हिंदी में आपका 45% होने चाहिए, सोशल साइंस में 45% आपके होने चाहिए। तो यहाँ पर आप देखिए कि आर्ट के जो स्टूडेंट्स हैं, ह्यूमैनिटी के जो स्टूडेंट हैं, मतलब पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी, हिस्ट्री आदि में अगर आप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर कोई भी आपको मिनिमम कोई भी आपका क्राइटेरिया नहीं है। लेकिन अगर आप लेते हैं इकोनॉमिक्स यहाँ पर या मैथ्स को लेते हैं तो यहाँ पर कुछ क्राइटेरिया है। जैसे इकोनॉमिक्स को अगर लेते हैं तो 45% आपके एटलीस्ट मार्क्स होने चाहिए। अगर आप मैथ्स लेना चाहते हैं तो स्टैंडर्ड या इसमें मैथ्स में आपके 50% होने चाहिए, तभी आपको ये मिलेंगे। अब किसी भी तरीके से जो भी है वो डिक्लाइन नहीं किया जा सकता ह्यूमैनिटी के स्टूडेंट्स को, और उनको ADMISSION देना ही पड़ेगा। अगर वो पास है तो उसको दसवीं के बाद में 11th में उसको ADMISSION देना ही पड़ेगा। अब सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर 5% की छूट भी मिल सकती है, रिलैक्सेशन है। अगर वहाँ पर तीन सब्जेक्ट्स में दिया गया है, पर्टिकुलर स्ट्रीम्स में है जो एस सी एस टी के स्टूडेंट हैं। अब उसमें यहाँ पे minority, O B C, non creamy layer आदि के जो स्टूडेंट हैं वहाँ पर भी उनको छूट मिलेगी। 5% की जो स्पेशल एबिलिट जो स्टूडेंट है उनको 5% की उनको छूट मिलेगी। तो एन आई ओ एस के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी यहाँ पर हो सकता है, लेकिन उनका क्राइटेरिया थोड़ा अलग है। वहाँ पे फोर्टी फिफ्टी फाइव परसेंट की वहाँ पर एग्रीगेट 5 मेन सब्जेक्ट्स में एलिजिबिलिटी बनती हैं। तो ये आप देखिए, और यहाँ पर आपको ये नॉन प्लान के लिए ADMISSION जो होते हैं तो उनमें क्या-क्या वैलिड आपको चाहिएंगे डॉक्यूमेंट्स वो आप देख लीजिए। तो ये डॉक्यूमेंट्स हैं, आपको आपका राशन कार्ड होना चाहिए, बीपीएल कार्ड होना चाहिए पेरेंट्स के नाम से या चाइल्ड के नाम से, उसका चाइल्ड का नाम हो सकता है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट हो एनी ऑफ द पेरेंट्स या बच्चे का हो, वोटर आई कार्ड हो पेरेंट्स का या किसी का भी, हम्म, जो भी है घर में, any of the parents, electricity bill, water bill, MTNL bill parents के नाम से होना चाहिए, bank passbook, post office passbook आदि बच्चे का या पेरेंट्स के नाम से हो, आधार कार्ड की कॉपी हो पेरेंट्स या बच्चे के नाम से, पासपोर्ट हो और ड्राइविंग लाइसेंस हो। इनमें से कोई एक आपको लेना है। आप ध्यान रखिए कि वैलिड प्रूफ फॉर एलिजिबल, यहाँ पर आपको देखना है कि सब्जेक्ट वाइज एलिजिबिलिटी जो भी एच हैं वो बनाएंगे और परसेंटेज के ध्यान से देख कर के ही ये सारा का सारा कार्य इसमें किया जाएगा। तो अगर आप किस क्लास में और किस जो आपकी स्ट्रीम में एडमिशन लेना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और अपने स्कूल्स के आसपास आप देखें कि किस कैटेगरी के आपके हैं। आप प्लान में अगर हैं तो आपको क्या करना होगा कि अगर आपके स्कूल में वो सब्जेक्ट नहीं है तो आप अपने जो फीडर स्कूल से आसपास के स्कूल हैं वहाँ जा कर के आपके टीचर से बात करके आप वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं और ये आगे काम इसमें कर सकते हैं। तो आपको अपना इंटरेस्ट ज़रूर ध्यान रखना है क्योंकि ये क्रूशियल है। इसके बाद में आपकी लाइफ चेंजेस हो जाएगी और आप आप इसमें बाद में कुछ चेंजेस नहीं कर पाएंगे। काफ़ी मुश्किल होता है जो सब्जेक्ट्स आप 11th में पढ़ते हैं उसको फिर से चेंज करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, तो बार बार में चेंज करना भी सही नहीं है। तो ये जो पूरी की पूरी गाइडलाइन है वो मैंने आपको बताई कि किस तरह से आप 11th class में प्लान और नॉन प्लान में एडमिशन ले सकते हैं। तो प्लान का तो बच्चों को जो है वो टीचर अपने आप ही उनका एडमिशन कर देंगे, वहाँ पे उनको एक ऑप्शन फॉर्म दिया जाएगा और ऑप्शन फॉर्म को उन्होंने पूरी डिटेल के साथ भरना है अच्छी तरीके से, और एडमिशन फॉर्म जो नए बच्चे आएंगे उनको एडमिशन फॉर्म के साथ जो ऑप्शन फॉर्म भी दिया जाएगा उसको टिक करके जो भी आपकी एलिजिबिलिटी बनती है उसको आपने ओके करना है, ऑप्शन को चुनना है और वहाँ जा कर के आप उसको फिल करेंगे, अपने पेरेंट्स के साइन कराएंगे, फ़ोटो वगैरह जो भी है वो और जो डिज़ायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे लगा कर के आप स्कूल्स में जमा कराएंगे। तो इस तरह से आपका एडमिशन क्राइटेरिया वहाँ पे पूरा होगा। और ये सारा का सारा आप देखिए कि स्पेशल इसमें ऑप्शन दिए जाते हैं आपके, जब फॉर्म निकलते हैं तो ऑनलाइन फॉर्म निकलते हैं, उसके बाद में इनको चूज किया जाता है और पूरी की पूरी जानकारी वहाँ पे दी जाती है। तो आप edudel dot N I C dot in पर एडमिशन जो है वहाँ पर उस सेक्शन में जा कर के भी ये डिटेल आप ले सकते हैं और सर्कुलर में भी जा कर के ये डिटेल्स ले सकते हैं। आशा वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। आपका चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा ताकि आपकी जो कमियां हैं वो पूरी की जा सके। Thank you.